गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है कि सभी बहुत अच्छे होंगे और बहुत अच्छे से अपनी स्टडी जो वो कर रहे होंगे। Today is twenty eighth of February twenty twenty two और डे है मंडे। तो हम लोग जो वो डिस्कस कर रहे हैं Sainik School का जो entrance exam होता है उसका पेपर हम लोग जो वो पूरा डिस्कस करेंगे। तो थर्टी सेवन तक हमने डिस्कस कर लिया था, काफ़ी अच्छे अच्छे क्वेश्चन है। थर्टी एट से आज हम स्टार्ट करने वाले हैं। लास्ट क्वेश्चन जो वो हमारा थर्टी सेवन था। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला थर्टी एट क्वेश्चन है, सर्च का जल प्रतिबिंब क्या होगा, मतलब कि वाटर इमेज क्या होगी सर्च की, ठीक है। देखिए ऐसे क्वेश्चन जो वो रीजनिंग में पूछे जाते हैं तो आपको वाटर इमेज पता होनी चाहिए, मिरर इमेज कैसे बनती है वो आपको पता होना चाहिए। तो देखिए वाटर इमेज का, वाटर इमेज को पहचानने का जो लॉजिक है वो क्या है, देखिए इसमें जो वो जब भी आप वाटर में देखते हो, जैसे यहाँ पे इस साइड जो वाटर है यहाँ पे, ठीक है, तो ये जो कुछ इस तरह से आपको दिखाई देगी, ठीक है। इसका मतलब है कि ये उल्टी हो जाएगी। उल्टी होने का सीधा सा मतलब ये है कि आप जो वो इस एस को जो वो कुछ इस तरह से, मतलब एस तो वैसे देखिएगा, ई जो वो आपको ई को भी उल्टा कर दो, ई भी वैसे ही दिखने वाला है, ठीक है। अगर मैं ए को उल्टा करूँ तो ए जो वो, अगर मैं ऐसे लिखा है ए, ठीक है, तो ए जो वो कुछ इस तरह से दिखेगा, ठीक है, तो उल्टा हो गया ना ये, ठीक है। तो I hope आप समझ रहे होंगे कि इसमें जो वो उल्टा हो जाता है, ठीक है। इसमें जो वो लेटर जो वो ऐसे, जैसे एस यहाँ पे तो लेफ्ट टू राइट जो वो चेंज नहीं होते हैं, मतलब एस यहाँ पे था तो एस जो वो यहाँ पे चले जाएगा, ऐसा जो वो मिरर इमेज में होता है। लेकिन इसके केस में जो वो क्या होता है कि आप जो वो हर एक अल्फ़ाबेट को जो वो हर एक लेटर को जो वो उल्टा कर दो, बस उसकी जो वो पोजीशन, जैसे एस की पोजीशन फर्स्ट नंबर पे थी, एस की पोजीशन वहीं पे रहेगी, ई वहीं पे था वहीं पे रहेगा, बस उल्टा हो जाएगा, ठीक है। इसका मतलब सीधा सा ये है कि यहाँ पे एच है पहले, यहाँ पे एच है, यहाँ पे एस होना चाहिए था अगर वाटर इमेज पूछ रहा है तो ए दोनों ऑप्शन तो एलिमिनेट हो जाएंगे, ये दोनों नहीं होने वाले, ठीक है। अब इसमें क्या कहते हैं, एस ठीक है, ई भी ठीक है, इसमें अच्छा इसमें जो वो एस देखिए सीधा है, इसमें एस उल्टा है देखिए, तो ए जो वो हमारा सही है, ए यहाँ से पता चला एस जो वो गलत है, गलत बता रहा है। और यहाँ पे अगर ध्यान से आप देखेंगे तो ए भी यहाँ पे जो वो बिल्कुल सीधा दिखाई दे रहा है, यहाँ पे बिल्कुल उल्टा है, तो B is the right answer. बिल्कुल सिंपल सिंपल जब वो ऑप्शन दिए थे आप काफ़ी जल्दी से जो उसको पहचान सकते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty nine, choose the smallest possible seven digit number that you can from using the following five one eight zero three. तो ये बोल रहा है कि आप जो वो uh, इन पांच नंबरों से जो वो सॉरी एक दो तीन चार पाँच, पाँच नंबर है, इन पांच नंबरों से जो वो सात डिजिट वाला सबसे छोटे छोटा नंबर जो वो आ, कौन सा है वो बताइए यहाँ पे, ठीक है। तो सबसे छोटा अगर मैं पाँच डिजिट वाला नंबर बनाऊं पहले, तो आपको पता है कि पहले जो वो जीरो है सबसे छोटे से बड़े की तरफ चलते हैं वैसे, लेकिन अगर जीरो में पहले रखूं तो जीरो जो वो एक काउंट नहीं होगा डिजिट में, जीरो पहले होता है। जैसे मैं जीरो जीरो वन लिखूँ तो इसमें जो वो इसका मतलब सीधा सा वन है, अगर मैं जीरो टू लिखूँ इसका मतलब टू ही है, ठीक है। इसका मतलब है जीरो जो पहले मैं नहीं रखता रख सकता, वो जो वो डिजिट में काउंट नहीं होगा। तो इसका सीधा मतलब है कि जीरो को जो वो सेकंड पर रखो और जीरो से बड़ा होता है वन, तो वन को पहले रखो, तो वन जीरो फिर आ जाएगा थ्री, फिर आ जाएगा फाइव, फिर आ जाएगा एट, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे जो वो थ्री फाइव एट, तो यहाँ पे थ्री फाइव एट यहाँ पे ऐसे थ्री जो वो आगे है, फिर जीरो जीरो यहाँ पे इसने बीच में घुसा दिया। तो इसका मतलब है कि यहाँ पे जो वन जीरो जीरो वन तो पहले होगा, फिर जो वो इसने अगर जीरो जीरो रखा है तो बिल्कुल आ, सही बात है। लेकिन यहाँ पे देखिए वन जीरो यहाँ पे थ्री फाइव एट है, one zero three five three five eight one zero, मेरे ख्याल से लास्ट में जो वो इसने देखिए यहाँ पे थ्री फाइव एट है, ये बिल्कुल सही है। इसने जो वो जीरो को रिपीट कर दिया थ्री टाइम्स, और सबसे पहले जो वो इसने जीरो को रिपीट किया तो यही सबसे छोटा होगा, ठीक है। आप ध्यान से देखेंगे, इसको पहचानने का तरीका यही है कि आप जो पहले देखिए वन है, थ्री है, फिर वन आ गया फिर से, इसका मतलब इसने गलत जो वो ये ऑर्डर में चल रहा है। यहाँ पे वन जीरो जीरो, फिर इसने फिर से वन लगा दिया, ठीक है। तो जबकि यहाँ पे जो वो थ्री फाइव एट ये भी एक ऑर्डर में है वैसे, लेकिन इसको आप देखेंगे वन वन थ्री, फिर इसने जीरो जो वो लास्ट में रखा, जबकि जीरो जो वो सेकंड पोजीशन पर ही रखना है, ठीक है। जब आपने स्मॉलेस्ट बनाना है तो तो जीरो जो वो तीन बार रिपीट कर दिया, बाकी जो वो ए हमारे पास सबसे स्मॉलेस्ट नंबर होगा सेवन डिजिट वाला, ठीक है, लास्ट वाला फोर्थ। अगर आप चाहो तो चेक कर सकते हो, पढ़ के जो वो आप चेक कर सकते हो। Next question, the product of the LCM and HCF of two number is three two two, if one of the number is twenty three, what is the number. तो देखिए यहाँ पे इसने बोला प्रोडक्ट, प्रोडक्ट दिया है एलसीएम और एचसीएफ। तो अगर आप टेंथ क्लास में है तो आप, आपने जो पढ़ा होगा, वैसे छोटी क्लासेस में भी टेंथ क्लास में तो फर्स्ट ही जो चैप्टर है उसमें जो वो बिल्कुल यही दिया गया है, ये एक थ्योरम है। तो आपको जो अगर छोटी क्लासेस में है तब भी आपको बताया जाता है कि एलसीएम किसी भी दो नंबरों का, ठीक है, जैसे मैंने जो वो दो नंबर ले लिया एक्स और वाई, इनको अगर मल्टीप्लाई किया जाए और उनके एलसीएम और एचसीएफ को मल्टीप्लाई करें तो उनके प्रोडक्ट के इक्वल आता है। मतलब इनका जो प्रोडक्ट होता है वो एलसीएम और एचसीएफ के प्रोडक्ट के इक्वल होता है, सीधी सी बात ये है, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ इसने प्रोडक्ट दिया है कितना, one of the number is twenty three, ठीक है, प्रोडक्ट दिया है इसने थ्री टू टू, मतलब कि यहाँ पे एलसीएम और एचसीएफ, तो थ्री टू टू मैंने एक साइड रख दिया। आ, एक नंबर इसने दिया है, कितना दिया है यहाँ पे, तो ट्वेंटी थ्री दिया है। एक एक्स को मान लिया मैंने ट्वेंटी थ्री और वाई मैंने वाई मैं यहाँ से निकाल दूंगा, तो वाई से जो वो थ्री वाई जो वो निकालने के लिए थ्री टू टू के साथ जो वो ट्वेंटी थ्री डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। Three two two divided by twenty three, तो three two two divided by twenty three, ठीक है, ट्वेंटी थ्री वन जा ट्वेंटी थ्री, और यहाँ पे बचता है मेरे ख्याल से ट्वेंटी थ्री नाइन बचेगा शायद, ट्वेल्व नौ थ्री नौ दस ग्यारह बारह नाइन बचेगा यहाँ पे, और यहाँ पे आ जाएगा टू, तो ट्वेंटी थ्री थ्री जा कितना होता है, ट्वेंटी थ्री थ्री जा थ्री थ्री जा नाइन, थ्री टू जा सिक्स, ठीक है, सिक्सटी नाइन आ रहा है। ट्वेंटी थ्री फोर जा कितना होता है, नाइन्टी टू तक पहुँचना है हमने, तो ट्वेंटी थ्री फोर जा आ जाएगा मेरे ख्याल से नाइन्टी टू, ठीक है, फोर थ्री जा ट्वेल्व, टू आ गया यहाँ पे वन, फोर टू जा eight nine, yes ninety two, तो यहाँ पे आ रहा है हमारा फोर्टीन, ठीक है, तो fourteen is the right answer, ठीक है। कुछ इस तरह से जो ये निकालना होता है, बिल्कुल ईजी सा क्वेश्चन था ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है।
यस फोर्टी वन क्वेश्चन है। तो यहाँ पे जो वो मल्टीप्लाई डिवाइड इकट्ठा दिया है, फ्रैक्शन में दिया है, तो इसको आ, करना भी काफ़ी इजी है। देखिए कैसे यहाँ पे जो वो देखिए मैं इसको थोड़ा सा ब्लैक या वाइट कलर से करता हूँ। यस देखिए जैसे यहाँ पे ये जो टू लिखा है इससे तो आप पहले इसको काट दो। देखो टू वन जब बीच में जब मल्टीप्लाई होता है तो आप क्रॉस में ऐसे काट सकते हो, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, तो मेरे पास बचा अब six upon eight divided by वैसे three upon one multiply by two upon five. मैंने इसको काट दिया, ठीक है, पहले काट दिया। अब देखिए आपने क्या करना है, पहले वैसे डिवाइड किया जाता है, पहले वैसे डिवाइड करते हैं, तो मैं डिवाइड करने वाला हूँ पहले, ठीक है। <clears throat> तो डिवाइड का मतलब है यहाँ पे डिवाइड का सिंबल आपको दिखाई दे रहा है, तो इन दो नंबरों को पहले डिवाइड कर लो। डिवाइड जब हम डायरेक्ट नहीं कर सकते तो इसलिए जब हम डिवाइड को भी मल्टीप्लाई में चेंज कर देते हैं। अब जब डिवाइड को मल्टीप्लाई में चेंज करते हैं, देखिए पहले इसको ब्रैकेट में ले लिया तो इसको मैं पहले सॉल्व कर रहा हूँ, ठीक है। तो थ्री अपॉन टू का रेसिप्रोकल हो गया टू अपॉन थ्री। जब मल्टीप्लाई में चेंज करते हैं तो रेसिप्रोकल रेसिप्रोकल हो जाता है, उल्टा हो जाता है, टू अपॉन थ्री हो गया, ठीक है। फिर बाकी मैंने वैसे लिख दिया फोर अपॉन फाइव। अब सबके बीच में जो मल्टीप्लाई है, आप चाहो तो ऊपर ऊपर मल्टीप्लाई कर दो सबको, नीचे नीचे मल्टीप्लाई कर दो, आपका ऊपर न्यूमरेटर और नीचे डिनोमिनेटर हो जाएगा, फिर आप बाद में भी काट सकते हैं। लेकिन अभी जब वो अगर कट रहा है तो आप जब उसको काट सकते हैं। देखिए मैंने पहले गलती क्या कर रहा था, मैं इस टू से फोर को काट रहा था। अब देखिए थ्री से जो वो यहाँ पे फोर नहीं काटा जा सकता, या ऊपर ऊपर नहीं काटते हैं हम लोग, तो ये गलती जो वो आपने बिल्कुल भी नहीं करनी है। देखिए टू वन जा टू, मैं इसको वाइट से आपको बताता हूँ। देखिए टू वन जा टू और टू फोर जा होता है एट, और यहाँ पे फोर और फोर और फोर जो वो ऐसे बीच में अगर मल्टीप्लाई हो तो कहीं पर जाके दूर भी कट सकता है, बस बीच में जो वो दो टर्म नहीं होनी चाहिए, ठीक है, दो पद नहीं होने चाहिए बीच में। आ, बीच में मल्टीप्लाई है, इसका मतलब है वो एक ही टर्म है, एक ही टर्म चल रही है, तो एक टर्म में आप किसी भी न्यूमरेटर को किसी भी डिनोमिनेटर के साथ जो वो काट सकते हैं। तो फोर से फोर काट दिया मैंने, ठीक है। तो मेरे ख्याल से यहाँ पे बचा सिक्स अपॉन फिफ्टीन, तो ऊपर सिक्स बचा है, नीचे जो वो थ्री और फाइव बचा है, तो थ्री फाइव जो होता है फिफ्टीन, सिक्स अपॉन फिफ्टीन आ रहा है। सिक्स अपॉन फिफ्टीन को थ्री से मैं काट सकता हूँ, तो थ्री टू जा और थ्री फाइव जा, टू अपॉन फाइव आ रहा है। तो देखते हैं टू अपॉन फाइव है ऑप्शन में, यस लास्ट में मुझे दिखाई दे रहा है टू अपॉन फाइव, तो two upon five is the right answer. तो बाकी क्वेश्चन जो हम लोग बाद में डिस्कस करेंगे क्योंकि अभी टाइम बहुत कम बचा है, ठीक है। तो सेकंड पार्ट जो वो आपको शाम के टाइम मिलेगा। Okay, thank you and have a nice day.